हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने ही channel true smile in gardening में। फ्रेंड्स, मैं हूँ ममता शर्मा, आपकी गार्डनर दोस्त। आज हम बात करेंगे petunia के प्लांट की, क्योंकि petunia का प्लांट विंटर का बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्लांट है। विंटर में सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है और बहुत हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है। petunia में बहुत सारे कलर्स मिलते हैं, आपको जो भी कलर्स पसंद हो आप उस कलर को अपने घर में लगा सकते हैं। petunia को अक्टूबर से दिसंबर के मिड तक लगा सकते हैं। अगर आपने अक्टूबर में नहीं लगाया है या नवंबर में नहीं लगा पाए हैं किसी कारण से, तो अभी भी वक्त है, अभी भी लगा सकते हैं। ये मार्च तक आराम से फ्लावरिंग करता रहेगा। और petunia को हम सीड से या सैपलिंग से दोनों से लगा सकते हैं। सीड से अगर लगाते हैं तो इसको अगस्त या सितंबर में लगाना चाहिए, क्योंकि सीड्स ग्रो होने में और फिर उसको फ्लावरिंग तक आने में वक्त लगता है, ताकि आपके विंटर में फ्लावरिंग हो सके। अगर अभी लगाएंगे तो ये फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा और समर आते आते लगभग ये ख़त्म ही हो जाता है। तो इसलिए आप इसको सैपलिंग से लगाएं या छोटा सा प्लांट मिल जाए नर्सरी से तो उसको लेकर आ सकते हैं। और छोटे-छोटे प्लांट नर्सरी पर बहुत आसानी से मिल जाते हैं और उसमें कलर्स का भी पता चलता है कि आपको कौन सा कलर लगाना है, तो आप छोटे-छोटे प्लांट लाकर आराम से लगा सकते हैं। मैंने भी ये नर्सरी से छोटा सा प्लांट ही लिया था, जिसको लाकर लगा दिया था और कई बार इसकी पिंचिंग की है, तो इसलिए मेरा प्लांट ये छोटा दिख रहा होगा और एक ही फ्लावर ब्लूम होता हुआ दिख रहा है। वैसे इस पर फ्लावर्स धीरे-धीरे खिलते हैं तो मैं इसको कट कर देती हूँ। उसका कारण है कि आपका प्लांट जब छोटा हो तो जितनी ज़्यादा उसकी पिंचिंग करेंगे उतनी ही ज़्यादा उसकी ब्रांचेस बनती हैं और जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होंगी उतनी ही ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावर्स आएंगे। अगर अपने प्लांट पर मैं पिंचिंग नहीं करूँगी तो इसकी ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस नहीं बनेगी और जब ज़्यादा ब्रांचेस नहीं बनेंगी तो ज़्यादा कलियां भी नहीं बनेंगी और कलियां नहीं होंगी तो ज़्यादा फ्लावर्स नहीं बन पाएंगे। तो इसका मेन रीज़न यही रहता है, जो लोग कहते हैं हमारे प्लांट पर कम फ्लावरिंग होती है, एक या दो ही फ्लावर्स खिलते हैं, तो उसका कारण यही रहता है कि हम जब भी प्लांट लगाते हैं उसकी पिंचिंग नहीं करते, तो जिसकी वजह से उसकी ग्रोथ तो होती है लेकिन उसकी मल्टीपल ब्रांचेस नहीं बन पाती हैं और वो हाइट में बढ़ता रहता है। एक या दो फ्लावर उस पर ब्लूम होते रहेंगे। तो अगर आप अपने प्लांट पर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग चाहते हैं तो उसका मेन सीक्रेट यही है कि आप अपने प्लांट पर ज़्यादा से ज़्यादा पिंचिंग कीजिए। लेकिन पिंचिंग जब ही करनी चाहिए जब आपका प्लांट छोटा हो। अगर हाइट में बड़ा हो गया हो और फिर अगर पिंचिंग करेंगे तो ऐसे तो आप फ्लावरिंग नहीं ले पाएंगे। तो जब आपका प्लांट छोटा हो तब आप इस पर पिंचिंग कर सकते हैं। एक दो बड्स बन रही है तभी उसको कट कर देना चाहिए, क्योंकि अगर जब भी आप पिंचिंग करेंगे तो उसकी मल्टीपल ब्रांचेस बनेंगी और ज़्यादा से ज़्यादा वो अपनी एनर्जी ब्रांचेस बनाने में लगाएगा और फिर फ्लावरिंग होगी। दूसरी बात करते हैं कि इसकी propogation कैसे करनी चाहिए। फ्रेंड्स, सबसे पहली बात तो petunia में पानी बहुत कम देना है, क्योंकि इसकी रूट्स होती हैं बहुत ही पतली पतली रहती हैं।
आप अपने प्लांट पर अगर ज़्यादा पानी देंगे, इतनी नाजुक इसकी रूट्स होती हैं, वो गलने लगेंगी या उसमें फंगस लग जाएगी, तो जिसकी वजह से आपका प्लांट खराब हो सकता है। और सबसे ज़रूरी बात, आपने अगर petunia का प्लांट अपने गार्डन में लगा रखा है तो ऐसी जगह प्लेस कीजिए जहाँ इसको पूरे दिन की धूप मिले, क्योंकि फुल सनलाइट इस प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर इसको कम सनलाइट मिलेगी तो ये अच्छे से फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा या हो सकता है बड्स ना बने या फ्लावर्स ना खिले। तो इसलिए इसको ऐसी जगह प्लेस करें जहाँ पूरे दिन की इसको धूप मिले, तभी अच्छे से ये फ्लावरिंग कर पाता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए। फ्रेंड्स इसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग होती है तो जाहिर सी बात है कि इसको बहुत ज़्यादा एनर्जी की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो इसकी मिट्टी पोरस भी होनी चाहिए, उसमें सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होने चाहिए, क्योंकि इसको पोषक तत्वों की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो इसकी मिट्टी में हम एक हिस्सा रेत और तीन हिस्से कोई भी कंपोस्ट मिलाकर इसकी मिट्टी तैयार कर सकते हैं, क्योंकि मिट्टी में अगर पानी रुकेगा तो ये प्लांट खराब हो सकता है। तो पोरस मिट्टी होना बहुत ज़रूरी है। ऐसी मिट्टी हो कि आप जब भी पानी इसके प्लांट में दें और तुरंत ही पानी पॉट से बाहर निकल जाए। दूसरा, इसको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत रहती है, तो इसकी मिट्टी में दो से तीन हिस्से हम कोई भी कंपोस्ट मिला सकते हैं। काउडन कंपोस्ट भी हो सकता है और लीफ कंपोस्ट भी मिला सकते हैं। अगर लीफ कंपोस्ट आपके पास नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट मिला दीजिए, बहुत अच्छी इसकी मिट्टी बनकर तैयार होती है। तो इस तरह से इसकी मिट्टी वेल ड्रेन भी होनी चाहिए और सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट से युक्त भी होनी चाहिए, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करनी है। उसके बाद इसमें स्टोन डस्ट भी मिलाना है, क्योंकि इसको कैल्शियम की रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है। और इसकी मिट्टी में एक मुट्ठी नीम खली ज़रूर मिलाएँ ताकि इस प्लांट को कोई भी फंगस ना लगे। को वैसे तो इस प्लांट पर कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, लेकिन मिट्टी में नीम खली मिलाने का एक ही फ़ायदा होता है कि प्लांट को पूरा पोषक तत्व भी मिल जाते हैं और किसी तरह से आपके प्लांट को कोई फंगस या माइट्स अटैक नहीं करते हैं, तो जिसकी वजह से आपका प्लांट हेल्दी रहता है। petunia को हम हैंगिंग बास्केट में भी आसानी से लगा सकते हैं, बहुत ही सुंदर लुक देता है, क्योंकि ये पूरे पॉट को जब कवर कर लेता है तो एक गुलदस्ते का लुक देता है। लेकिन जब हैंगिंग बास्केट में हमें petunia लगाना है तो एक हिस्सा कोकोपीट, एक हिस्सा राइस हस्क और दो हिस्से कोई भी कंपोस्ट लेकर हम इसकी मिट्टी बना सकते हैं और हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट के लिए ये बहुत ही सुंदर प्लांट है। petunia को हम अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक कभी भी लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये प्लांट है, आसानी से ग्रो भी हो जाता है और इजीली लग जाता है। बस इसमें पानी का ध्यान रखना है। जब इस प्लांट की मिट्टी एक से डेढ़ इंच सूख जाए तभी पानी दें।
इससे पहले पानी नहीं देना है, क्योंकि अगर ज़्यादा पानी अपने प्लांट को देंगे तो आपका प्लांट ख़राब भी हो सकता है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर ये विंटर का प्लांट है। अगर आपने अपने गार्डन में नहीं लगा रखा है तो ज़रूर से लगाइए। बहुत ही सुंदर विंटर का ये फ्लावरिंग प्लांट है। सो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.